में स्वागत है। और अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो नए हैं तो देखिए यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और हमने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, mid cap, small cap, micro cap और लार्ज कैप। अच्छे बुरे दोनों स्टॉक्स के बारे में बताते हैं। बुरे स्टॉक से आप दूर रहिए, अच्छे स्टॉक्स को अपने पोर्टफोलियो में जगह दीजिए। और सबसे बड़ी एक नई खोज और शुरू कर दी है हमने कि इतने जो हज़ारों कंपनीज़ हैं उनमें से हमें multibagger stock भी चुनना है। तो हम और आप, आपको भी कोई सुझाव हो तो आप बिल्कुल भी कोई मल्टीबैगर आपको लगता हो तो उसके फंडामेंटल देखने के लिए, मैं पढ़ने के लिए, उसके सब कुछ जानने के लिए, मैं वेबसाइट पे कंपनी के बारे में जानने के लिए भी तैयार हूँ। आप बेशक आप कमेंट बॉक्स में भी डाल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज जिस हम स्टॉक के बारे में बात करेंगे, पहले हम उसकी आ, उस कंपनी का नाम है Meghmani Organics Ltd. मार्च 27 है 2019, 12 बजे हैं। बीएसई में इसका भाव साठ रुपये पचास पैसे ट्रेड कर रहा है और पचासी पैसे की अपसाइड है। 52 वीक लो देखिए बयालीस रुपये पंद्रह पैसे का और हाई था एक साल का एक सौ चौदह रुपये पैंतीस पैसे। Meghmani Organics Ltd. और इसके वेबसाइट पे जो मैंने देखा ये क्या करती है, पिगमेंट्स में है ये बेसिकली जो आ, कलर होते हैं, जो रंगने वाले केमिकल होते हैं, तो पेस्टिसाइड से भी है, पिगमेंट्स भी है और भी कुछ प्रोडक्ट्स हैं, हम आगे देखेंगे। तो मैंने जो इस कंपनी के बारे में पढ़ा तो बहुत ही अच्छे अच्छे इसके प्रोडक्ट्स हैं और हमेशा जो है जैसे एग्रोकेमिकल में है तो डिमांड बनी रहती है पेस्टिसाइड्स की, जो फसलें होती हैं उनमें छिड़काव के लिए, प्लस और भी अलग अलग प्रोडक्ट्स में इसके जो पिगमेंट्स के जो रंगने वाले कल केमिकल होते हैं, कलर्स जो उत्पन्न होते हैं, वो सब उसके बारे में भी मैंने पढ़ा। तो अब देखते हैं कि अब इसकी बैलेंस शीट फाइनेंशियल कैसा है और क्या इसमें पोटेंशियल है कि मल्टी बैगर बन पाए। चलिए यहाँ पे हम चलते हैं, इसके रिटर्न के बारे में भी जानेंगे। देखिए 52 वीक तो हम देख चुके हैं और माइक्रो कैप कंपनी है 1515 करोड़ की और पी रेशियो देखिए इसका 6.43 का है। अर्निंग पर शेयर भी इसका ज़बरदस्त है, साठ रुपये का स्टॉक है और इसका अर्निंग इसकी नौ रुपये सत्ताईस पैसे। प्राइस टू बुक है वन पॉइंट सेवन फोर है, डिलीवरेबल, डिलीवरेबल है 49, करीब पचास के परसेंट। अब देखिए यहाँ पे हम आ गए हैं, यहाँ पे सेंटीमीटर में लोग कह रहे हैं कि सभी लोग कह रहे हैं कि भैया ख़रीद लो ख़रीद लो, कोई भी यहाँ पे सेलर सेलिंग का नहीं कह रहा। फेस वैल्यू देखिए अभी एक की हो चुकी है और बाकी हम बुक वैल्यू 42 की है, प्राइस टू बुक है 1.42 की देख ही चुके हैं। यहाँ पे थोड़ा सा मुझे क्या लगा, एक कमी मुझे नज़र आई जब हम इसके यहाँ पे आते हैं बैलेंस शीट में, तो टोटल डेट 375 करोड़ का इनके पास कर्जा है। अब होता क्या है कि ये कंपनी जो है 1548 करोड़ की है और उन्होंने 300 समथिंग का कर्जा ले रखा है, तो वो एक थोड़ा सा मुझे झटका लगा, एक कमी दिखी। लेकिन हम कमी इग्नोर तब कर सकेंगे जब हम इसके फंडामेंटल्स देखेंगे और आगे इसकी होल्डिंग देखेंगे, शेयर होल्डिंग, उसके बाद ही निर्णय लेंगे कि इसमें क्या करना चाहिए। आगे आगे बढ़ते हैं। देखिए average quality company sales growth है 11.51% की, EBIT ग्रोथ है 27.90 की, और अभी ये वैल्यूएशन जो इसका अट्रैक्टिव दिख रहा है, ROCE है 29 का और ROE है इसका 24.02 की, ये भी सही है। तो यहाँ पे देखिए अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे भी ट्रेड कर रहा है और फाइनेंशियल ट्रेंड में दिखा रहा है पॉजिटिव है, स्कोर है 8 और रिटर्न भी हम देखेंगे। पहले हम ये रिटर्न, पहले हम फाइनेंशियल देख लें। देखिए क्वार्टर टू क्वार्टर में भी यहाँ पे 10% की इसको बढ़त है नेट सेल्स में, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी 24% की बढ़त है। नेट प्रॉफिट में यहाँ पे 20% से ज़्यादा की बढ़त है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी करीब 3% की उछाल है, बढ़त है। एनुअल भी देख लेते हैं हम। सत-, मार्च 17 से मार्च 18 का जो ईयर टू ईयर है उसमें भी देखिए नेट सेल्स में 20%, साढ़े उन्नीस परसेंट करीब परसेंट बढ़त है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी यहाँ 50% करीब बढ़त है और नेट प्रॉफिट में भी यहाँ 95% करीब बढ़त है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी करीब साढ़े चार परसेंट की उछाल है, बढ़त है। देखिए प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग जो क्वार्टर में थी 50.31% अब हो गई है 50.66% की दिसंबर 18 में। तो इसका मतलब इन्हें 0.37% की होल्डिंग इंक्रीज़ की है, तो ये एक बहुत ही गुड न्यूज़ है। और म्यूचुअल फंड्स की दो स्कीम्स इसमें पैसे लगा रखी हैं, F I S thirty five F I S है, two point four seven percent की होल्डिंग है और इंडिविजुअल हैं जो 34% के आसपास। ये देखिए पेस्टिसाइड एंड एग्रोकेमिकल से रिलेटेड कंपनी है, प्राइवेट हाउस है, 1995 से काम कर रही है और 60 पैसे का 19 मार्च, अभी इसने कुछ दिन पहले ही है, एक हफ्ते पहले ही, एक हफ्ते से भी कम, 19 मार्च 2019 को इसने डिविडेंड पे किया है 60 पैसे पर शेयर। Meghmani organics अपनी इंडस्ट्री में 10वें नंबर पे है। तो फ्रेंड्स हमने जो देखा कि उसमें एक ही हमें कमी दिखी कि इसमें कर्जा थोड़ा सा ज़्यादा था, लेकिन जब हम उसकी एक भी शेयर लेकिन गिरवी नहीं है, होल्डिंग्स भी वो इंक्रीज़ कर रहे हैं और जिस हिसाब से इनका प्रॉफिट है, जिस हिसाब से इनके प्रोडक्ट्स हैं, नेट सेल्स जिस हिसाब से ज़बरदस्त हैं, तो मुझे लगता है कि एक कमी यहाँ पे जो है उसको जो है इग्नोर किया जा सकता है। जिस हिसाब से इनके फाइनेंशियल ट्रेंड है और अभी प्रीमियम भी इनका कमी है और जिस हिसाब से इनकी कमाई है, तो कुछ अच्छा और कुछ बुरा, चूँकि माइक्रो कैप कंपनीज़ होती हैं तो थोड़ा सा उनमें थोड़ी सी सहूलियत तो होनी ही चाहिए, हमें थोड़ा सा मौका देना ही चाहिए, क्योंकि एक्सपेंशन के लिए थोड़ा सा, सॉरी माइक्रो कैप नहीं, स्मॉल कैप कंपनी है, एक हज़ार से ऊपर की है। हाँ, वो देखिए मैं माई मिस्टेक। तो दोस्तों मुझे लगता है कि इस कंपनी में अगर आप लेना चाहें तो थोड़ा-थोड़ा भरते रहिए, थोड़ा-थोड़ा लेते रहिए और मुझे लगता है कि आगे आने वाले समय में भी अच्छा रिटर्न देगी। और मैं इसके रिटर्न तो आपको दिखाया नहीं, चलिए यहाँ पे देख लेते हैं कि अगर रिटर्न कैलकुलेटर पर चलते हैं, अगर आपने एक लाख रुपए meghmani organics में बारह एक साल पहले लगाए होते तो आपका पैसा उनतीस परसेंट नेगेटिव में था, वहाँ सत्तर हज़ार हो गए आपके एक लाख रुपए। लेकिन यहीं पे अगर आप तीन साल पहले लगाए होते तो आपका दो लाख अट्ठानवे हज़ार रुपये एक लाख रुपया हो गया होता। अब पाँच साल में देखते हैं, पाँच साल में छः सौ चवालीस परसेंट का इन्होंने रिटर्न दिया है, आपके एक लाख रुपए यहाँ पे सात लाख चवालीस हज़ार सात सौ पचासी रुपये हो गए। तो फ्रेंड्स मैं क्या कह रहा हूँ कि देखिए लंबे समय के लिए ये एक एग्रोकेमिकल पेस्टिसाइड के पिगमेंट्स की कंपनी है, तो ऐसे में जो केमिकल के स्टॉक्स होते हैं ज़बरदस्त उनका रिटर्न होता है, खासकर small cap micro cap company में ज़्यादा पोटेंशियल होता है, अपना वो एक्सपेंशन करना चाहते हैं। तो मैं फिर से करना चाहूँगा कि हमेशा लॉन्ग टर्म पर्पज़ से ही कोई स्टॉक्स लें, बुलिश रहें उसमें। शॉर्ट टर्म में देखिए अभी आ, मैं वो सजेस्ट नहीं कर सकता क्योंकि अभी बहुत ही वॉलेटिलिटी है पूरे मार्केट में। तो दोस्तों मुझे लगता है कि आपको ज़रूर ये वीडियो पसंद आया होगा और आप कोई भी स्टॉक खरीदने बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र ज़रूर आप संपर्क करें, उनसे मशवरा ले लें। Thanks for watching this video.